हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज का विषय शुक्र का गोचर कुंभ राशि में, मित्र शनि की राशि में शुक्र का गोचर चौबीस दिन तक चलेगा और इससे सभी बारह राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा उसको जानेंगे। लेकिन विशेष बात, विवाह का रिश्ता पक्का होने का योग है। चार राशि वालों को विशेष लाभ मिलने वाला है केवल चौबीस दिनों में, तो उसको विशेष तौर से जानेंगे और हर एक राशि के बारे में जानकारी दूंगा, किस राशि को क्या लाभ शुक्र से मिल सकता है या क्या सावधानी रखनी है, इसको भी जान पाएंगे। तो हर एक राशि के बारे में जानकारी दूंगा। इसके अलावा दो अन्य जानकारियां और दूंगा इसी वीडियो के अंदर। तो सबसे पहले तो आप यह समझ लेवें कि यह गोचर कब शुरू होने वाला है। शुक्र का गोचर कुंभ राशि में बाईस जनवरी को प्रारंभ होने वाला है, लगभग शाम की चार बजे से, और यह स्थिति पंद्रह फरवरी दो हज़ार तेईस तक चलेगी। तो ध्यान से सुने, बाईस जनवरी दो हज़ार तेईस शाम को चार बजे से लेकर पंद्रह फरवरी दो हज़ार तेईस रात्रि को आठ बजे तक यह योग चलेगा और इसमें हर एक राशि को कुछ न कुछ लाभ अवश्य मिलेगा, क्योंकि शुक्र का गोचर मित्र शनि की कुंभ राशि पर होने वाला है। तो सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि के बारे में। एक बात आप और जान लेवें कि यदि शुक्र किसी भी राशि से किसी भी राशि पर आ जाए, जैसे कुंभ राशि पर आ जाए या अन्य किसी राशि पर आ जाए, तो वह बहुत ही शुभ होता है। और किसी राशि से यदि दूसरा, तीसरा, नौवां और ग्यारहवां पड़े तब भी शुभ स्थिति रहती है। पांचवा, छठा, सातवां और दसवां शुक्र मध्यम रहता है और चौथा, आठवां, बारहवां शुक्र अशुभ की श्रेणी में आता है। लेकिन उसके भी कुछ ना कुछ लाभ अवश्य मिलते हैं। यदि शुक्र मित्र राशि पर हो तो यह शुक्र काफ़ी अच्छा है। सबसे पहले मेष राशि के बारे में बात करेंगे। यहाँ राशि का सीधा संबंध है चंद्र राशि से। चंद्र कुंडली में शुक्र का गोचर किस भाव में होगा उसको जानेंगे। तो मेष राशि जिनकी भी है, चाहे लड़का हो चाहे लड़की, चाहे किसी भी आयु के हैं आप, आपकी राशि से यह शुक्र ग्यारहवां पड़ेगा। मेष से कुंभ तक गिनेंगे तो ग्यारह बार गिनना पड़ेगा। इस प्रकार से इसकी गणना होती है। तो जो भी काम करेंगे इन चौबीस दिनों में आपको सफलता अच्छी मिलेगी। भौतिक समस्त प्रकार के आपको लाभ मिलेंगे, मित्रों से लाभ मिलेगा, पत्नी से भी लाभ वाली स्थिति रहेगी, पिता से भी लाभ वाली स्थिति रहेगी। इसके अलावा कहीं से रिश्ता आ सकता है और धनी परिवार से भी रिश्ता आ सकता है। कोई अच्छा परिवार हो, पैसे से संपन्न हो, वहाँ से रिश्ता आ सकता है। तो मेष राशि वालों के लिए समय काफ़ी अच्छा है चौबीस दिन। तो विवाह रिश्ता पक्का हो सकता है इस समय में। प्रेम विवाह रिश्ते के मामले में भी शुभ स्थिति है। किसी से प्रेम करते हैं, चाहे लड़का हो चाहे लड़की, किसी को पसंद करते हैं और इस संदर्भ में यदि माता-पिता से बा-, बात करेंगे तो यहाँ पर भी आपको लाभ मिलेगा। थोड़ी सी चतुरता भी रहेगी शुक्र के प्रभाव से, शुक्र काफ़ी अच्छा है। मेहनती भी रहेंगे इस समय में, धन की वृद्धि होगी और धन से धन की वृद्धि होगी। आपके पास जो पैसा है उसको आप कहीं लगाएंगे, उससे भी लाभ वाली स्थिति रहेगी। जो शेयर मार्केट का काम करते हैं उनके लिए भी यह समय काफ़ी अच्छा रहेगा, लेकिन आपको जानकारी है शेयर मार्केट की तभी इस काम को करें। और जो पहले से ही जानकार है उनके लिए तो काफ़ी अच्छा समय है। आमदनी में सर्वोत्तम समय है, लाभ उठाएं मेष राशि वाले। दूसरी सेकंड नंबर राशि है वृषभ राशि। आपकी राशि से यह शुक्र दस, दशम स्थान पर गोचर करेगा, दसवां शुक्र रहेगा। तो जैसा कि मैं बता चुका हूँ मध्यम रहता है, लेकिन लेन देन में थोड़ी सी सावधानी रखेंगे तो ठीक स्थिति है, कोई समस्या वाली बात नहीं। भौतिक जैसे मकान, भूमि, वाहन ऐसे संसाधन खरीद सकते हैं, वाहन खरीद सकते हैं, मकान, भूमि, इस प्रकार के विचार बनेंगे। शुभ कार्यों में आपकी रुचि रहेगी, आप में गुणों की वृद्धि होगी। इसके अलावा नई नौकरी आपको मिल सकती है, नौकरी में लाभ वाली स्थिति रहेगी, सम्मान की प्राप्ति, व्यापार में भी सफलता और माता-पिता का सुख और उनसे लाभ वाली स्थिति रहेगी इस समय में। अगली राशि मिथुन राशि। आपकी राशि से यह शुक्र नवम स्थान पर गोचर करेगा। ऐसी स्थिति में चंद्र कुंडली में शुभ कार्यों में आना जाना हो सकता है, धन का लाभ होगा, वस्त्र खरीदना या अन्य कोई आभूषण खरीदना, मित्रों से लाभ, शादी विवाह में जैसे आना जाना हो सकता है। दान भी करेंगे इस समय में, गरीबों को दान करना, इस प्रकार की स्थिति। तीर्थ यात्रा, यात्रा हो सकती है, दूर यात्रा हो, हो सकती है, कोई धार्मिक यात्रा हो सकती है, विदेश यात्रा योग बन सकता है। सम्मान की प्राप्ति होगी। कार्यों में जो भी काम करेंगे उसमें रुचि रहेगी। शिक्षा में भी शुभ स्थिति है, संतान के लिए भी शुभ स्थिति है और बुद्धि धार्मिक कार्यों में रहेगी। तो कुल मिलाकर स्थिति अच्छी है। अगली राशि है कर्क राशि। आपकी राशि से यह जो शुक्र है, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धन, मकर और कुंभ, कर्क से कुंभ तक गिनेंगे तो आठवां शुक्र रहेगा। तो आकस्मिक लाभ का योग बनेगा, मकान, वाहन, भूमि खरीदने का योग बनेगा। माँ का स्वास्थ्य थोड़ा नरम रह सकता है, इसलिए ध्यान देवें। पिताजी को लाभ मिल सकता है। लेन देन में सावधानी रखें, धन का लाभ होगा, कोई समस्या वाली बात नहीं। स्वास्थ्य पर थोड़ा सा ध्यान अवश्य देवें। कोई व्यसन है तो विशेष सावधानी रखें। अगली राशि है सिंह राशि। आपकी राशि से यह जो शुक्र है सप्तम स्थान पर गोचर करेगा तो विवाह का योग निश्चित तौर से बनेगा, रिश्ता पक्का होने का योग बनेगा।
शौकीन कार्यों में रुचि बनेगी। ज़्यादा यात्राएं हो तो थोड़ी सी सावधानी रखें। यात्रा अगर ज़्यादा हो रही है, बार बार कहीं जाना हो रहा है तो सावधानी रखें। पत्नी भी आपकी सहायक रहेगी या पति सहायक रहेंगे, शादीशुदा हैं तो दाम्पत्य ठीक रहेगा। नौकरी में भी सफलता वाली स्थिति रहेगी। व्यापार में कोई समस्या वाली बात नहीं है। बाहरी स्थानों पर यात्रा हो थोड़ी सी सावधानी रखें। इसके अलावा सबसे बड़ी बात, जो दाम्पत्य जीवन है वो ठीक रहेगा, लेकिन फिर भी क्योंकि सिंह राशि है इसलिए थोड़ा सा ध्यान देवें, बाकी कोई समस्या वाली बात नहीं। रिश्ता पक्का होने का योग पूरा बन रहा है। कहीं भी रिश्ते की बातचीत करेंगे तो इस समय में सिंह राशि को, को विशेष लाभ मिलेगा चौबीस दिनों में केवल। अगली राशि है कन्या राशि। आपकी राशि से यह शुक्र कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ छठा पड़ेगा। अपनी राशि से जिस राशि पर गोचर कर रहा है वहां तक गिनते हैं और उसी के आधार पर फलित का निर्णय लेते हैं। तो पत्नी और परिवार पर थोड़ा सा ध्यान देवें, क्योंकि यह जो शुक्र है मध्यम रहेगा। व्यर्थ कार्यों से बचें, गलत काम अगर कोई है तो उससे दूर दूरी रखें। जरूरी कार्यों पर ध्यान देवें इस समय में। नौकरी और व्यापार में किसी भी प्रकार की समस्या नहीं रहेगी, ध्यान देंगे तो बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। लेकिन उधार किसी को पैसा नहीं देना है, लेन देन में सावधानी रखनी है। रोगों पर थोड़ा सा ध्यान देवें, पुरानी कोई बीमारी है तो विशेष ध्यान देवें। जिनको डायबिटीज़ या शुगर की समस्या है तो वे विशेष ध्यान देवें। शत्रुओं से सावधान रहें, कोर्ट कचहरी के कोई मामले हैं तो वहाँ पर भी सावधानी रखें। अगली राशि है तुला राशि। आपकी राशि से यह शुक्र पंचम स्थान पर गोचर करेगा। ऐसी स्थिति में प्रेम विवाह के रिश्ते में सफलता मिलती है। आप किसी को पसंद करते हैं, प्रेम विवाह करना चाहते हैं, आपकी तुला राशि है, चाहे लड़का हो चाहे लड़की, तो परिवार में इन चौबीस दिनों में बातचीत अवश्य करें, लाभ मिलेगा। आपका मैनेजमेंट इन दिनों में बहुत अच्छा रहेगा, चतुरता रहेगी और चतुरता से आप लाभ भी अर्जित करेंगे। कार्यों में सफलता और सुगमता दोनों ही स्थितियां रहेगी। शेयर का काम करते हैं तब भी आपको सफलता मिलेगी। अगर आप जानकार हैं, शेयर मार्केट का काम जानते हैं, तभी आपके लिए ये समय ठीक है। खान पान पर थोड़ा सा ध्यान देवें, भोजन बाजार का ना हो, घर का हो, शुद्ध हो तो ठीक रहेगा। शौकीन स्वभाव रहेगा, इसलिए थोड़ा सा ध्यान देवें। खान पान या अनावश्यक खर्च पर थोड़ा सा ध्यान देवें। शिक्षा में लाभ, संतान को भी लाभ या संतान से लाभ, बुद्धि से धन लाभ, ये सारी स्थितियां, मैनेजमेंट बहुत अच्छा रहेगा आपका, कोई समस्या वाली बात नहीं है। अगली राशि है वृश्चिक राशि। आपकी राशि से यह शुक्र चौथे स्थान पर रहेगा। चौथा शुक्र शुभ नहीं रहता, इसका गोचर जो है वैसे शुभ नहीं कहा गया है, लेकिन यूँ देखें कुंडली में चौथा शुक्र हो तो काफ़ी अच्छी स्थिति रहती है। तो पत्नी को लाभ मिलेगा, नौकरी व्यापार में भी ठीक स्थिति रहेगी क्योंकि कुंभ राशि का शुक्र है और भौतिक संसाधन खरीदने में रुचि या विचार बन सकता है, जैसे वाहन खरीद लूँ, मकान खरीद लूँ, भूमि खरीद लूँ। दूर यात्रा का विचार बन सकता है। रिश्तेदार और मित्र जो हैं उनसे थोड़ी दूरी रखेंगे तो ठीक रहेगा। बातचीत में सावधानी रखें। मानसिक विचार या चिंता थोड़ी सी ज़्यादा रह सकती है। बाकी पढ़ाई लिखाई अगर आप स्टूडेंट हैं तो कोई समस्या वाली बात नहीं है, इस समय में ठीक स्थिति है। अगली राशि है धनु राशि। आपकी राशि से यह शुक्र तीसरे स्थान पर गोचर कर रहा है और 22 जनवरी 2023 से 15 फरवरी 2023 तक चलेगा तो कैसा रहेगा? इसमें आप परिश्रमी बनेंगे, मेहनत बहुत अच्छी करेंगे, खरीदारी का योग है, शिक्षा में लाभ, धार्मिक रुचि भी रहेगी, अचानक लाभ, धन लाभ का योग भी बनेगा, किसी से लाभ अचानक मिल सकता है, सम्मान की वृद्धि होगी। तो कुल मिलाकर धन लाभ के मामले में बहुत अच्छी स्थिति है, शत्रु भी पराजित होंगे, भाई बहनों से भी लाभ वाली स्थिति रहेगी, चंचलता भी रहेगी, थोड़ी सी स्वभाव में चंचलता रहेगी, कार्यकुशलता भी रहेगी, जो भी काम करेंगे अच्छे अच्छे ढंग से करेंगे। अगली राशि है मकर राशि। आपकी राशि से यह जो शुक्र है द्वितीय स्थान पर गोचर करेगा। नौकरी और व्यापार सभी में शुभ स्थिति रहेगी। सामाजिक धार्मिक कार्यों में आना जाना हो सकता है, शादी विवाह या कोई धार्मिक काम है वहाँ आना जाना हो सकता है। भाग्यशाली दिन है, अधिक से अधिक लाभ उठाएं और उन्नति भी होगी इस समय में, तो कोई समस्या वाली बात नहीं। आमदनी बहुत अच्छी रहेगी। शेयर मार्केट का आप काम कर रहे हैं पहले से, मकर राशि है तो यहाँ पर आपको लाभ मिलेगा। चतुरता रहेगी, धन कमाने में विशेष चतुरता कुशलता रहेगी। संतान और परिवार का सुख मिलेगा। दाम्पत्य जीवन भी बहुत अच्छा रहेगा। शादीशुदा हैं तो दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। धन धान्य की प्राप्ति होगी, कोई समस्या वाली बात नहीं है। मकर राशि वालों के लिए शुक्र काफ़ी अच्छा रहेगा। अगली राशि है कुंभ राशि। आपकी राशि पर ही शुक्र का गोचर होगा तो प्रथम शुक्र है। ऐसी स्थिति में शौकीन स्वभाव रहेगा आपका, गीत संगीत में रुचि रहेगी, सुख के सभी साधनों का आपको लाभ मिलेगा। भाग्यशाली दिन है, लाभ उठाएं और अच्छा प्रयास करेंगे तो सफलता भी बहुत अच्छी मिलेगी। व्यापार में भी अचानक लाभ वाली स्थिति रहेगी, नौकरी में भी शुभ है, धार्मिक स्वभाव भी रहेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात, शादी का रिश्ता पक्का होने के योग हैं, ध्यान देंगे तो लाभ मिलेगा। परिवार का भी लाभ, भूमि मकान वाहन खरीदने का भी योग बन सकता है। तो कुल मिलाकर अच्छी स्थिति है कुंभ राशि वालों के लिए और विवाह का योग बनेगा। इन चौबीस दिनों में लाभ उठाएं।
तो कुल मिलाकर चार राशियाँ हैं जिनको विशेष लाभ मिलेगा। आपने जाना कौन कौन सी राशियाँ। अंतिम राशि है मीन राशि। इससे पहले एक महत्वपूर्ण जानकारी, जो चार राशियाँ मैंने बताई कि जिनको विवाह के शुक्र जो है विवाह का योग बनाएगा उनके लिए शुभ है, और अन्य मामलों में भी वैसे सभी राशियों को कुछ न कुछ लाभ शुक्र से अवश्य मिलेगा, लेकिन उन चार राशियों में आपकी राशि नहीं आती है तो फिर आप यह देखें कि कहीं आपकी सिंह लग्न या कुंभ लग्न की कुंडली तो नहीं। यदि आपकी कुंडली सिंह लग्न की है, पाँच नंबर सिंह लग्न या ग्यारह नंबर कुंभ लग्न की कुंडली है, तब भी आपको वैवाहिक मामलों में इस इन चौबीस दिनों में सफलता अवश्य मिलेगी। इसके अलावा नवमांश कुंडली अगर आपकी सिंह नवमांश है या कुंभ नवमांश है, ग्यारह नंबर या पाँच नंबर का नवमांश है, प्रथम भाव में पाँच या ग्यारह का अंक लिखा हुआ है उस नवमांश कुंडली में, तब भी आपको लाभ इस समय में अवश्य मिलेगा। तो यह स्थिति भी आपने जान ली। अब अंतिम राशि मीन राशि के बारे में जानेंगे। यदि आपकी जन्म की राशि मीन राशि है तो आपकी राशि से यह शुक्र बारहवें स्थान पर गोचर करेगा। बारहवां शुक्र वैसे कई स्थानों पर इसके बारे में बहुत अच्छा लिखा है, कहीं कहीं खर्च के बारे में लिखा है। आखिर इससे क्या समस्या हो सकती है, क्या लाभ मिल सकता है, उसको जानेंगे। तो खरीदारी के विशेष योग बनेंगे। मीन राशि वालों के लिए समय अच्छा है, इसमें कुछ खरीदारी कर सकते हैं आप। शुभ मांगलिक कार्यों में आना जाना हो सकता है। सुख के साधनों में कोई कमी नहीं रहेगी, घूमना फिरना इस प्रकार के योग बनेंगे। लेन देन में थोड़ी सावधानी रखें। अनावश्यक खर्च या आपको पता ही नहीं चलेगा और कोई खर्च आ जाएगा, ऐसी स्थिति बन सकती है। तो धन लाभ तो होगा लेकिन खर्च भी होगा, इस पर थोड़ा सा ध्यान देवें। या खर्च अधिक करने का विचार बन सकता है। विदेश यात्रा योग या अन्य यात्रा योग भी शुक्र के प्रभाव से बन सकता है। तो सबसे बड़ी बात कि जो शुक्र है वह कुंभ राशि पर गोचर करेगा और सभी राशियों को कुछ न कुछ लाभ अवश्य मिलेगा, क्योंकि वह मित्र राशि पर रहेगा। तो चौबीस दिन आपके लिए शुभ हैं। विशेषकर चार राशि वाले, दो लग्न वाले, दो नवमांश वाले विशेष ध्यान देवें और इस समय का अधिक से अधिक लाभ उठाएं। वीडियो पसंद आया हो तो अधिक से अधिक शेयर करें। आगे भी ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी आपको समय-समय पर मिलती रहेगी। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।